अहम सर्वेषु भूतेषु भूतात्मावस्थितः सदा तमवज्ञाय मां मर्ते कुर्ते चा विडंबनम। जो मेरी बनाई हुई मूर्ति से तो विरोध करे और इंसान की बनाई हुई मूर्ति से पूजा करे, बोले ये केवल उसका स्वांग मात्र है, ढोंग मात्र है, वो मेरा प्रिय नहीं हो सकता। मतलब बोले मां बाप को किसने बनाया? भगवान ने। अब मां बाप से तो बेटा विरोध करता है और बिहारी जी में फूल बंगले बनवाता है, छप्पन भोग लगाता है, खाटू श्याम जी पैदल जाता है, खाटू श्याम जी में स्वामणी करता है। तो भगवान कहते हैं ऐसी स्वामणियां मैं स्वीकार नहीं करता। जो मेरी बनाई हुई मूर्ति माता पिता है, भाई बंधु हैं, कुटुंब कबीला है। हाँ, ये माँ बाप किसने बनाए? भगवान ने। ये भगवान की बनाई हुई मूर्ति है, इससे तो महाराज विरोध करे, आप देखिएगा, और बिहारी जी में जाएगा, खाटू श्याम जाएगा, स्वामिनी कराएगा, बोले कोई मतलब नहीं है, ये स्वांग मात्र है। माँ यो माम सर्वेषु भूतेषु संतमात्मानमीश्वरम हित्वार्चां भजते मोढ्यात् भस्मन्यैव जुहोति सः। जो व्यक्ति इस तरह का कार्य करता है वो ऐसा ही करता है जैसे कोई भस्म के अंदर हवन करता हो। राख में हवन करे, स्वाहा स्वाहा करे, तो वो हवन किया हुआ किसी को प्राप्त नहीं होता। तो इंसान से विरोध करके कोई भगवान को प्राप्त करना चाहे, अपने माता पिता सास ससुर से विरोध करके कोई भगवान को प्राप्त करना चाहे, तो महाराज वो कभी प्राप्त नहीं कर सकता। परमात्मा को प्राप्त करना है तो सबसे पहले परिवार में प्रेम स्थापित करना पड़ेगा, प्रेम से रहना पड़ेगा। माँ बाप जो हमारे प्रथम पूजनीय हैं, प्रथम भगवान हैं, मातृदेवो भव पितृदेवो भव, उनका हमें सम्मान करना पड़ेगा और बिना उनके सम्मान के हम भगवान को प्राप्त नहीं कर सकते। बस यही बात यहाँ बताई गई है कि भगवान का उत्तम कोटि का भक्त कौन है, जो अपने माता पिता बुजुर्गों में भगवान का दर्शन करता हुआ और फिर पूजा करता है, पाठ करता है, तो थोड़ी में ही भगवान प्रसन्न हो जाते हैं।
सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।